Hello everyone, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, आज की जो रेसिपी है ये बहुत ही यूनिक होने वाली है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तो इस रेसिपी के लिए मैंने क्या किया है कि जो फूल गोभी होते हैं उसके पत्ते ले लिए हैं। पाँच छः फूल थे ये, इनके बहुत सारे पत्ते थे, सबको मैंने अच्छे से रिमूव कर लिया है और इनको अच्छे से तीन चार पानी में धो लिया है। इसके बाद मैंने एक बोल ले लिया है, उसमें ले लिया है एक कटोरी मैंने बेसन, उसमें कसूरी मेथी और अजवाइन, नमक, हल्दी और कुछ हरी मिर्च डाल दी है इसमें काट करके, और पानी धीरे धीरे करके ऐड करना है। तो इसका एक स्मूथ सा बैटर रेडी करना है। तो देखना फ्रेंड्स, इसमें लम्स बिल्कुल ना रहे। तो इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी एक नींबू का रस। तो इससे क्या होगा कि ये नाश्ता जो आपका बनकर बहुत ही अच्छा रेडी होगा। तो बस इसको अच्छे से मिला दिया है। इसके बाद मैंने जो पत्तों की स्टेम्स है उनको काट लिया है और पत्ते को मैंने अच्छे से अखबार के ऊपर रख लिया है। इसमें जो बैटर मैंने बनाया था वो लगा दिया है। तो इस प्रोसेस को आप तीन चार बार रिपीट कर सकते हो, एक के बाद एक। तो फ्रेंड्स, ये नाश्ता मैंने भी पहली बार ही ट्राई किया है, सबको ही बहुत अच्छा लगा है और रेसिपी भी बहुत यूनिक है। इससे क्या होगा, ग्रीन होने के साथ साथ आपको आयरन की कमी भी महसूस नहीं होगी। तो बैटर को अच्छे से लगाने के बाद इसको केयरफुली फोल्ड कर लेना है। थोड़ा इधर उधर तो जाएगा बट इतना तो चलेगा। बस इसके बाद स्टीमर में डाल देना है बटर पेपर। तो इनको भी अच्छे से रख देना है और इसके बाद इनको कम से कम आधा घंटा स्टीम दिलवानी है। तो आधा घंटा हो गया था इनको। तो बस ये नाश्ता हमारा बनकर अभी रेडी हो गया है। तो इसको आगे अब इसके बाद पैन में मैंने ले ली है दो तीन चम्मच रिफाइंड ऑयल के, उसमें डाल दी है थोड़ा सा राई दाना। इसके बाद सफ़ेद तिल ऐड किए हैं, पंद्रह से बीस कड़ी पत्ते इसमें ऐड कर दिए हैं। इसके बाद जो पत्ते हमने स्टीम किए थे उनको अच्छे से पीसीज में कट कर लिया है और इनको अच्छे से पैन में प्लेस कर दिया है और तीन चार मिनट तक हाई फ्लेम पे इसको कुक कर लेना है। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी बहुत ही यूनिक है और यूनिक के साथ साथ ये बहुत ज़्यादा टेस्टी भी है और हेल्दी भी है। वीडियो पसंद आए तो please like, share and subscribe.